हेलो बच्चों very good morning all of you how are you all this is your ANURADHA MAM. So जैसा कि कल हमने पढ़ा था मेरा परिचय हमारी पाठ्य पुस्तक में, मेरा परिचय ऐसा number four and page number nine. तो आज जस्ट रिवीजन के लिए मैं आपको वापस करा रही हूँ, ओके? तो सबसे पहले अगर हम अपना परिचय देते तो क्या करते हैं, पहले जैसे हम मैम को मिलते तो हम गुड मॉर्निंग बोलते हैं ना, या कोई हमारे यहाँ गेस्ट आते हैं तो हम उनको क्या बोलते हैं, नमस्ते, जय श्री कृष्णा, ऐसे ही। तो ये जो अमन है, यहाँ पे ये लड़का है, इसका नाम अमन है, तो अपना परिचय दे रहा है। नमस्ते, मेरा नाम अमन है, मैं छह साल का हूँ। ओके, नमस्ते, मेरा नाम अमन है, मैं छह साल का हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे, ये मेरे माता पिता, बहन और दादा दादी हैं। जो अमन ये लड़का है तो क्या कह रहा है, ये मेरे माता पिता, ये उसके माता पिता, ये बहन अमन की बहन, ये अमन की बहन है और दादा दादी हैं। तो ये अमन के दादा दादी है, उसकी पूरी फैमिली है, माता पिता, बहन और दादा दादी। नेक्स्ट है, मेरी पाठशाला का नाम बाल निकेतन है। यानी कि जो अमन है उसकी जो स्कूल है, पाठशाला है, उसका नाम बाल निकेतन है। ओके, मैं पहली कक्षा में पढ़ता हूँ। अमन है जो लड़का, वो कौन सी क्लास में है, फर्स्ट क्लास में है, पहली कक्षा में पढ़ता है। ओके, तो अब इसी तरह से हम एस आर फाइव में देखेंगे। S R five page number ten, ये सभी मेरे दोस्त हैं। तो ये जो सारे हैं, ये सारे कौन हैं, अमन के दोस्त हैं। मैं कई तरह के फल खाता हूँ, लेकिन मुझे आम खाना पसंद है। जो अमन है वो कह रहा है मैं कई तरह के फल खाता हूँ, लेकिन मुझे आम खाना पसंद है। अमन ने बहुत सारे फल खाता है, बट उसे सबसे ज्यादा पसंद क्या है, आम खाना पसंद है। तो बच्चों इस तरह से आपको रीड करना है और अपने पेरेंट्स को सुनाना है। Thank you. तो बच्चों अभी हम अपनी पाठ्य पुस्तक में कर रहे थे, अब हम अपनी कार्य पुस्तिका में देखते हैं। ओके, हमें क्या करना है। सो, कल हमने वर्कशीट, वर्कशीट टू की थी, बट हमें दोनों का कम, करना है कि हमने क्या किया है क्या नहीं किया। वर्कशीट वन में हमने क्वेश्चन नंबर वन किया था, इसमें आ में सर्कल किया था और इसमें मैच करना था। ओके, देन सेकेंड था worksheet number two, page number seven में हमने ये अ आ अ लिखा था, हमें दूसरा क्वेश्चन करना था। मैंने एक दो एग्जाम्पल आपको दिए थे जो आपको करने थे, है ना। देन आज हम करते हैं वर्कशीट नंबर थ्री। तो वर्कशीट नंबर थ्री है जो, तो हमें इसका जो क्वेश्चन नंबर वन है वो आपको जो यहाँ पे ये लिखे हुए हैं शब्द, उसको उसकी पिक्चर से मैच करने हैं।
सेकंड क्वेश्चन है, सही चित्र पर ऐसे राइट का निशान लगाना है, उनमें रंग भरना है। ये सभी मेरे दोस्त हैं। तो अमन के दोस्त कौन है? उसमें हमें पिक्चर को फाइंड करना है कि इन दोनों में से अमन के दोस्त कौन है। तो उसमें हमें कलर करना है, ओके। फिर यहाँ पर दिया है, एक शब्द में उत्तर दीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे का नंबर, अमन किस कक्षा में पढ़ता है? देखो आपको आंसर यहाँ पर ही दिए हुए हैं, उसमें से आपको फाइंड करके यहाँ पे लिखना है, ढूंढ के लिखना है। अमन किस कक्षा में पढ़ता है? तो अमन पहली कक्षा में पढ़ता है। तो यहाँ पर हमें पहली कक्षा लिखना है, तो हम यहाँ पर पहली लिखेंगे, ओके। नेक्स्ट है, अमन कितने साल का है? तो आपको यहाँ पर फाइंड करके इसमें लिखना है कि अमन छह साल का है। तो इस तरह से बच्चों आपको होमवर्क करके हमें डाउट बॉक्स जो कॉर्नर है उस पर सेंड करना है। Thank you.